subscribe to my channel and also press this bell icon so you never miss any new updates cause whenever we upload new video you will get a notification on your phone नमस्का दोस्तो आप सभी के स्वाधित है आप ही के अपने YouTube चैनल हाई टेकिंफो में तो दोस्तो आज हम आपके लिए एक और unboxing वीडियो लेकर आए हैं और आज हम unboxing करने वाले 10.1 इंच का टैबलेट जिसको मैंने मात्र 5000 रुपी में परचेस किया है तो दोस्तो चलिए इसका unboxing शुरू करते हैं तो दोस्तो जैसे कि आप देख सकते हैं आपर packaging बहुत जवरदस्त करी गई है तो दोस्तो इसके अंदर है हमारा 10.1 इंच का टैबलेट और इसके साथ दोस्तो हमको एक cover भी गिया गया है तो दोस्तो मात्र 5000 रुपे में आपको 10.1 इंच का टैबलेट और साथ ही में आपको cover भी मिल जाता है तो दोस्तो यहाँ पर इस box पर कुछ भी mention नहीं है तो दोस्तो चलिए अब हम इस box को open करके देखते हैं कि इस box के अंदर हमको क्या क्या मिलता है तो दोस्तो यह है हमारा 10.1 इंचिस का टैबलेट तो इस टैबलेट को हम पहले side रखते हैं और देखते हैं और क्या क्या access अंदर हमको इसके अंदर मिलती है इसके साथ दोस्तों पर एक user manual मिली है यह user manual दोस्तों English में है और साथ ही एक charging adapter मिला है तो दोस्तों नहांपर आप देख सकते हैं इसमें आपको 2M का charger मिल जाता है तो 2M के charger के वज़े से यह tablet को काफी ज़ल्दी चार्ज करेगा यहाँ पर हमको एक और USB to micro USB केबल मिली है और यहाँ पर हमको एक stylus भी दिया गया है और साथ ही हमको दोस्तों एक screen protector भी मिल जाता है तो दोस्तों के बल की मदद से आप अपने tablet में pen drive, USB mouse, USB keyboard लगा सकते हैं तो लेट स्किप अल दी सेक्सेसरी इसाइड फर आवाइल तो दोस्तों जैसे के आप देख सकते हैं इसके साथ हमको क्या के अक्सेसरी इस मिलती है तो अगर में इस सभी अक्सेसरी इसको साइड रखते हैं तो दोस्तों ये है हमारा 10.1 इंचिस का tablet और साथ ही दोस्तों इस टाबलेट की एक खासे आते हैं कि इस टाबलेट में आप अपने SIM भी लगा सकते हैं और साथ ही आप इसमें अपना MicroSD काईट भी लगा सकते हैं तो दोस्तों ये टाबलेट Dual SIM सपोर्ट करता है तो दोस्तों पहले में आपको इस टाबलेट का आवर व्यू दिखा देता हूं तो यहाँ पर आप Micro USB केबल लगा सकते हैं चार्जिंग के लिए और यहाँ पर बैक में आपर रेर कैमरा दिया गया है और साथ ही आपर LED फ्लैश भी आपको मिल जाता है और यहाँ पर दोस्तों Dual Speaker मिल जाते है आपको और दोस्तों इस टाबलेट के राइट साइड में आपको Power On Off की मिल जाता है और इसके नीचे ही आपर Volume Lockers की दिया गया है ऑर यहाँ पर दोस्तों 3.5 mm आइडियो जैक मिल जाता है आपको और यहाँ पर टाबलेट का Mike зар की डिया गया है और आप गया और यहाँ बुर्सका मैं नहीं है कि I think capacity button है ये तो आप हम इसको बूर्ट करके देखते हैं है कि याद करेंगे लिए रचाई करने से लाद सेलें लुटाई लुटार लुटार बारे हमोईं हुटार सेलेंगे लुटार हम इसका हुटार बारे अ़रे हैं तो दोस्तो यहाँ पर आप देख सके यहाँ पर मेमोरी काल्ड पहले से लगा हुआ है तो दोस्तों जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पर इस टैबलेट की साथ हमको 64GB के मेमोरी कार्ड फ्री मिल जाता है और जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पर आप दो सिम लगा सकते हैं तो दोस्तों आप देख सकते हैं टैब्लिट डूल सिम सपोर्ट करता है और साथ ही यह आप पर आप अपने में मोरी काइड भी लगा सकते हैं तो दोस्तों चलिए अब हम इस टैब्लेट को बूट करते हैं इस टैब्लेट को बूट करने के लिए दोस्तों आपको इस पावर ओन आप की को कुछ सेकिंद्स तक प्रैस करकर रखना है तो आप देख सकते है टैब्लेट बूट हो गया है अब आप ऋन हो गया है और यहापे आप आइंड्रॉइट का बैंडिंग है जोट से हैं कि दोस्तों 10.1 इंचेस की स्क्रिण होने के वज़े से टैब्लेट काफी बढ़ा है आप देख सकते हैं इस इस टैबलेट को मैं अपने एक हास से नहीं पढ़ पार हूँ, इस टैबलेट को पकड़ने के लिए दोस्तों मुझे अपने दोनों हाथों के यूज करना पड़ रहा है तो सबसे पहले दोस्तों हम इस टैबलेट का अब आउट फॉन सेक्शन दिख लेता है तो जैसे कि आप देख सकते हैं यह Android 6.0 operating system पर वाउप करता है तो दोस्तों जैसे कि मैं इस बटन की बात कर रहा था यह capacitive button है दोस्तों यह आपको दिखने में लगए गा कि यह button pressable है लेकिन यह button pressable नहीं है यह capacitive touch button दिया गया है इसमें तो दोस्तों काफी premium looking tablet है यह दोस्तों मात्र 5000 रूपर में आपको यह tablet मिल जाता है तो अब हम इसका storage section डेख लेते हैं तो दोस्तों टैबलेट की phone storage की अगर हम बात करें तो यहाँ पर हमको 58.77 GB हमको मिल जाता है phone storage में और दोस्तों टैबलेट के साथ में 64 GB का एक microSD card मिला है तो आप देख सकते है आपको 64 GB आपको 62.44 GB आपको मिलेगा तो दोस्तों यहाँ पर आप camera quality वेख सकते हैं यह with flash लिया गया है और यह picture without flash मैंने लिए है तो दोस्तों camera quality आप देख सकते हैं ठीक तक camera qualities में आपको मिल जाती है आप Primary कि यह लगा जादिए नाद़ लाद़ कि लगाद़। तो दोस्तों यहाँ पर आप इस टैबलेट का एंट्टिटू बैंच वमारे की स्कॉर देख सकते हैं दोस्तों यह score काफी ओके score है, काफी ठीक ठाकी score है यह, मैं यह नहीं कहुआ हो बहुत अच्छा score है लेकिन काफी अच्छा score है दोस्तों यह तो दोस्तों जैसे कि आप सुन सकते हैं यह speaker काफ की loud speaker है और दोस्तों आप इस tablet से calling भी कर सकते हैं आप देख सकते हैं आप पर डायलर लेकिन दोस्तों अभी मैंने इस tablet में कोई भी sim नहीं लगाई है तो आप देख सकते हैं आप दोस्तों इस tablet की मतबसे आप call भी कर सकते हैं तो दोस्तों आप इस tablet को cover में डाल के देखते हैं किस प्रकार से यह tablet दिखेगा तो दोस्तों इस tablet कुछ इस प्रकार से दिखेगा कवर में डालने के बाद प्राइब प्राइब अगर आपको ये वीडियो के लाइक और अपने सब्सक्राइब करने के लिए आपको इस वीडियो के निचे देगे लाल के लिएक बटन को अभी कभी दबा दिना है और आप सब्सक्राइब करने बटन को वीडियो दबा दिएगे ताकि सबसे पहले आप वीडियो देख सके तो दो नमस्कार हुआएब कर दो कर दो